देखिए, लांगर लूट के दीजिए वो हुआ सही, सियान है उसी का दीजिए, जिसको पाँव नहीं उसी का।
भी दारू पी के कहीं कहीं सोया हुआ रहता है, तो हम लोग का बदनाम होता है कि उन लोग के चलते हम लोग को कभी नहीं मिल रहा।
हम यहाँ पे 5 आदमियों को हम चलाते इस नींबू से।
लेकिन लोग कहते हैं कि भीख मांग रहा है, बहुत बढ़िया काम कर रहा है।
नहीं नहीं, वो है ना दुनिया पब्लिक को लूटने का योजना है वो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं SMP news jharkhand, मैं हूं शिवानी। देखते हैं आज क्या कुछ है खबरों में खास।
इस स्टोरी का सारांश देखकर एसएमपी के दर्शक जरूर समझ गए होंगे कि इस स्टोरी में आज हम क्या दिखाने वाले हैं। आपको बताते चलें, भीख मांगना जायज या नाजायज, आज की खबर इसी ज्वलंत मुद्दे पर है। जी बिल्कुल, आपने सही सुना। आप दर्शकों को बताते चलें, SMP news ने छठ पूजा के नाम पर जबरन उगाही की खबर को प्रमुखता से दिखाई थी। उस खबर के कमेंट में कुछ एक लोगों ने भीख मांगने को जायज ठहराया है, तो तकरीबन 90% हमारे दर्शकों ने नाजायज ठहराया है। आज की खबर उसी मुद्दे पर है। हमारी टीम उसी की पड़ताल में शहर में भिखारियों और मेहनत कशों से प्रतिक्रिया जानी, तो एक कैंडी बेचने वाले बच्चे ने भिखारियों पर कटाक्ष करते हुए कह दी बहुत बड़ी बात, ये हम आगे देखेंगे। तो एक दिव्यांग भिखारी की बातें सुनकर हम हैरत में पड़ गए, क्योंकि उन्होंने जो बातें कही, कुछ बातें सुनकर दिल भर आया, तो कुछ एक बातें उसने जो बताई उसे सुनकर लगा कि जो लोग सही रहते हुए भी भीख मांग रहे हैं और उनका जो समर्थन कर रहे हैं, तो वैसे लोगों के लिए उस दिव्यांग व्यक्ति ने एक तरह से तमाचा जड़ा है अपने शब्दों से। तो वहीं एक वृद्ध महिला ने जो बातें कही अपने आप में बड़ी बात है। और तो और 70 साल से ऊपर सड़क किनारे बैठकर अपनों के लिए कुछ उम्रदराज लोगों ने, जिनकी उम्र तकरीबन 70 से 80 वर्ष के आसपास थी, वो अपनी बूते अपने परिजनों के लिए मेहनत कर दो वक्त की रोटी की जुगाड़ करते नजर आए। लेकिन वे लोग भी तंदुरुस्त रहते हुए भी जो लोग भीख मांग रहे हैं, उनका समर्थन करने वालों के लिए भी उन्होंने अपने शब्दों से तमाचा जड़ा है। जैसा कि आप दर्शकों को पता है, भीख मांगना गैरकानूनी काम है। बावजूद इसके सरकार द्वारा रोक नहीं लगाना कई सवाल पैदा करते हैं। बहरहाल आइए देखते हैं और सबक लेते हैं और समझते भी हैं कि किसे भीख देना चाहिए और किसे नहीं देना चाहिए। सुनिए क्या कहा इन सभी ने।
तो आपको कभी मन नहीं किया कि बुजुर्ग हो गए हैं तो भीख मांग के खाएं?
नहीं, हम भीख मांगे नहीं सकते हैं।
हैं?
हाँ, नहीं नहीं, हम भीख नहीं मांगते हैं।
बहुत लोग का मानना है कि भीख मांगना आसान है, भीख मांगने वाला को भीख मांगना नहीं चाहिए। अच्छा, भीख मांगना चाहिए नहीं ना?
नहीं, जब तक शरीर है जब तक भीख काहे मांगे बाबू, हाथ पसारे क्यों गलत कर।
बिल्कुल।
जब तक शरीर में ताकत है, हाथ पर भगवान दिए हैं, तो उद्यम करे खाना चाहिए, मेहनत करके खाना चाहिए।
मेहनत करके खाना चाहिए।
भीख तो वो मांगता है जो कि शरीर से लाचार है, जिसके पास के ज्ञान नहीं है, और जिसके पास ज्ञान रहेगा वो भीख क्यों मांगेगा?
बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बिल्कुल।
पहले
आप एक चीज बताइए, आप अपने अभी क्या देखा, क्या बोलना चाह रहे हैं हमसे? आप बहुत देर से मैं देख रहा हूँ कि आप कैमरा देखकर आए।
तो चार गो औरत जो भीत मान रही है, तो छठ पूजा में जो भीत मान रही है, तो सबसे पहले बिहारी के नाम पर अतलन ये लोग है। अतलन करना नहीं चाहिए ये लोग ते। ता तो साड़ी पहन ली है, सब कुछ पहन ली है, मेहनत करने ये लोग नहीं चाहता है। बाल बच्चा जो है मेहनत नहीं करना चाहता है, तो मेहनत करते अपना बाल बच्चा पाले चाहे तो ये हो जाते। ये लोग धंधा बना दिया है, धंधा इसलिए बनाया है कि जन जवाब नहीं हुआ है।
मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि हम भूजा बेच करके अपने परिवार को चलाते हैं, लोगों को मेहनत करना चाहिए क्या?
अब मेहनत करना जरूरी है ये सब। अब मेहनत से उचित मेहनत भगवान ऊपर वाले देंगे, चाहे जैसे भी श्रद्धा हो, मेहनत करना चाहिए। सारा आदमी मेहनत करेगा तो देगा, लेकिन बिना मेहनत से कोई फल मिलने वाला नहीं है।
लोग चाहते हैं बिना मेहनत का भीख मांग के अपना पेट चल जाए ना,
हाँ, ये लोग चाहता है, लेकिन ये गलत हम जान रहे हैं।
लेकिन ये गलत,
बच्चा जो है, जब भी बाप माता तो जिम्मेवारी होता है कि अपने बच्चा का सुरक्षा बल पर ले जाए, लेकिन ये लोग यहाँ ते आदमी लोग नहीं चाहता है, सुरक्षा वो लोग नहीं चाहता है। ये वो ये लोग चाहता है कि चलो पेट भरिए रहा है, आज सब सुख हिले है, ये लोग नहीं चाहता है।
ये लोग नहीं चाहता है। सुना आपने अभी, ये भूजा बेचते हैं, लेकिन इनकी जो सोच है, इन्हें भी सैल्यूट करने का जी कर रहा है। ये बहुत दूर से देखकर कैमरा यहाँ पहुंचे, कुछ महिलाएं छठ के नाम पे जो भीख मांग रही थी, इन्हें बर्दाश्त नहीं हुआ। ये आकर के हमें बोले कि भैया हम भी कुछ कहना चाहते हैं। और इन्होंने जो बातें कही अभी कि लोग हराम का, जिसको बोलते हैं हराम का ही बोलते हैं, बिना मेहनत का पैसा मिल जाए, वो काम ये लोग कर रहे हैं, जो इन्हें भी बर्दाश्त नहीं हुआ और ये भी आकर के अपना दो शब्द लोगों के सामने रखना चाहे।
लेबर से भी कम कर सकती है ये लोग, लेबर से भी कम कर सकती है, लेबर से भी पूरा ईंटा उठाते, लेबर से भी काम कर सकती है, लेकिन ये लोग चाहने नहीं चाहती है।
जी बिल्कुल
लेबर तो ही बुरा काम नहीं होता है, काम तो ही गंदा नहीं होता है।
बिल्कुल, काम काम होता है।
भीख बिल्कुल नहीं मांगना चाहिए, बल्कि अपना कर्म और मेहनत करने में बहुत सुख और सुविधा मिलती है, आत्मा को शांति मिलती है। इसलिए हमेशा आदमी को कर्म करना चाहिए।
लेकिन लोग कह रहे हैं कि भीख मांग रहे हैं, कोई चोरी थोड़े कर रहे हैं।
नहीं, वो गलत है। वो है ना दूसरे को है ना नीचे डाउन करने के लिए भीख मांगते हैं, बल्कि उनको भी कोई न कोई कर्म कर लेना चाहिए।
आप कितने दिनों से नींबू बेच रहे हैं?
8 साल से।
8 साल से। इसी पे अपना परिवार चलाते हैं,
जी हाँ, हम यहाँ पे 5 आदमियों को हम चलाते इस नींबू से।
है ना?
जी हाँ।
लेकिन लोग कहते हैं कि भीख मांग रहा है, बहुत बढ़िया काम कर रहा है।
नहीं नहीं, वो है ना दुनिया पब्लिक को लूटने का योजना है वो।
और जो कहते हैं कि मांगना चाहिए उन लोगों के लिए क्या कहेंगे कि जो मांग रहा है ठीक कर रहा है?
नहीं, वो बहुत गलत कर रहा है और वो मांगने वाले से देने वाला ज़्यादा गलती कर रहा है कि वो देता है तब ले रहा है।
अपने दम पे कमाना चाहिए।
बिल्कुल अपना मेहनत करना चाहिए, कर्म करना चाहिए। परिश्रम करने से परिश्रम का रोटी बहुत प्यारा लगता है।
लोगों का कहना है कि सरकारी नौकरी मिलेगा तो करेंगे, सरकार कुछ नहीं।
कोई ज़रूरी नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है कि सरकारी नौकरी सभी को मिल जाएगी और कर लेंगे। जहाँ तक हो एक दिन एक मिनट भी बैठना नहीं चाहिए, कुछ न कुछ करते रहना चाहिए। उससे क्या है कि उपार्जन में कुछ आय प्राप्त होता है और बच्चे हैं ना पलते हैं।
क्या कहेंगे आप, ये वेट मशीन लेकर के यहाँ बैठे हुए हैं,
बैठे हुए हैं सर, काम हाथ काम नहीं करता है तो मांगने से अच्छे तो इसी को लेके बैठे हुए हैं।
हाथ काम नहीं करता है फिर भी, लेकिन भीख नहीं मांग करके आप अपना बिजनेस कर रहे हैं।
हाँ, जिनको मन पसंद होता है चढ़ता है, नहीं पसंद तो नहीं चढ़ता है। ये ज़बरदस्ती की बात तो नहीं है।
आपका हाथ काम नहीं कर रहा है तो आपको कभी नहीं लगा कि हमको भी भीख मांगना चाहिए?
काहे भीख मांगेंगे सर, इतना तो है कि चल फिर तो रहे हैं।
और जो पूरा यंग यंग लोग बच्चों को लेकर के भीख मांग रहे हैं उनको लिए क्या कहेंगे?
वो लोग के जैसा जिसका दिमाग है वैसा वो करता है। हम तो उसमें से भीख काहे मांगे चले,
लेकिन क्या वो सही है?
और सही तो नहीं है। जब हाथ पर चल रहा है तो फिर वो भीख काहे मांगेगा? भीख उसको मांगना चाहिए जिसका हाथ पर का मजबूर है।
यहाँ तो मैंने
जिनका हाथ पाँव सही है वो भी भीख मांग रहे हैं, जवान है।
जी जी तो हाँ तो मांग ये रहा, चलते उन लोग काम नहीं कर पाता है, उन लोग भीख मांगने के लिए उन लोग का फर्ज नहीं मांगता है। हम लोग लाचार ही चलते हम लोग मांग रहे हैं, लेकिन वो उन लोग अच्छा है फिर भी भीख मांगता है, फिर भी दारू पी के कहीं कहीं सोया हुआ रहता है, तो हम लोग का बदनाम होता है कि उन लोग के चलते हम लोग का कभी नहीं मिल रहा, इस चलते हम लोग का पेट में लात हम लोग मार रहा है सर। वो सब अच्छा जो मांगता है उसको मांगना नहीं चाहिए, उन लोग अपना कमाए खाए। और अब उन लोग को क्या हम बोले,
बिल्कुल।
जो अच्छा अच्छा आदमी है जो भीख मांग रहा है, माने झूठ मूठ के हम ये हैं वो हैं, किसी को हाथ ऐसे शर्ट में घुसा करके एक हाथ को दिखा रहे हैं, हिला रहे हैं, ऐसे ऐसे कर रहे हैं, उन लोग मांग रहे हैं खा, लेकिन उन लोग का मिलेगा और लेकिन हम लोग का नहीं मिलता है। तो हम लोग भाई जो 1 रुपया है 2 रुपया उन लोग देते हैं, उसी को हम लोग का किसी तरह से वही हम लोग का अमृत है।
आप तो लोग धर्म के नाम पे भीख मांगना चालू कर दिए, धर्म के नाम पे भीख मांगना चालू कर दिए,
जी जी हाँ, वो धर्म उन लोग तो चेंज कर दे रहा है। कोई बन जाता है मुस्लिम भाई बन जाता है, कोई हिंदू भाई बन जाता है, वो अपना धर्म भी छोड़ के दूसरा धर्म बन के उन लोग अपना पेट रोजी रोटी चला रहे, खा कमा खा रहा है। अब उसमें क्या क्या अपना धर्म उन लोग बेच रहा है, ऐसा तो नहीं होना चाहिए।
मतलब वो लोग के चलते आप लोग को भीख भी नहीं मिला।
हाँ हाँ जी हुजूर। हाँ।
चलिए, हैं?
हमनिए के मारे लगिया सन।
हाँ,
हाँ, कुछ न तई
तो आप मांगते हैं ना, तो वो लोग का कभी मिलता है तो क्या बोलता है,
का बोलते कह हमनियो ले बेसी दे बाबू दे बाबू दे बाबू दे बाबू। हम तो
और आप लोग चुपचाप पीछे रह जाते हैं
हमनी के तो बा ए भैया जी बा भैया जी कहत हैया तो का करबा बेटा।
और वो लोग आगे आगे नोचते रहता है बस।
हाँ हाँ मिलतो बता नहीं की संदेश
मतलब वो लोग के चलते आपको पेट पे लात पड़ रहा है।
क्या करी।
पैसेंजर नहीं मिलता है,
बहुत कम।
बहुत कम, मेन ई रिक्शा के चलते
हाँ हाँ
स्थिति बहुत दयनीय है आप लोग का।
हाँ हाँ, स्थिति खराब थोड़ा है।
क्या पैसेंजर आते हैं,
आते हैं, बहुत कम आते हैं।
क्या बोलते हैं?
वैसा वो भाड़ा कम बोलते हैं और सब बैटरी गाड़ी में भाग जाते हैं।
मौसम के चलते सब इसी पे सो जाते हैं।
हाँ, बस सब मेरा कपड़ा लत्ता गाड़ी घोड़ा यही है। कहीं घर जाना होगा कहीं रख दिए, जान पहचान है, चल गए
मतलब भीख मांगने से अच्छा है कि मेहनत करे अपना।
बस।
क्या कहेंगे दो लाइन?
और क्या कहेंगे, ये मेहनत करें खाना, जब तक शरीर चलेगा तब तो मेहनत करेगा, उसके बाद शरीर गिरेगा तो देखा जाएगा। बच्चा लोग पूछेगा तो ठीक है, नहीं पूछेगा तो लास्ट में वही है, कटोरा धरना है, लास्ट पर कुछ है नहीं तब, अभी नहीं।
लेकिन जब शरीर थकेगा तब, अभी नहीं।
हाँ
लेकिन ऐसे तो यंग यंग लोग देख रहे हैं कि भीख मांग रहा है,
हाँ हाँ,
क्या वो अच्छा कर रहा है?
नहीं अच्छा नहीं कर रहा, गलत कर रहा, लेकिन क्या किया जाए।
तो आप क्या कहोगे कि मेहनत मजदूरी करे खाना चाहिए?
हाँ, मेहनत मजदूर करके खाना चाहिए।
आप दिन भर ये बेचते हो तो आपको कभी नहीं लगता इसको रख करके जो लोग भीख मांगता है अच्छा है वही करें?
हाँ, दिन भर। नहीं,
गलत है क्या?
गलत है।
गलत। आपने सुना, ये जो बच्चा है वो सुबह से लेके शाम तक इसको बेचता है और इससे अपना खर्च और अपने घर का भी खर्च निकालता है। सोचिए इस बच्चे की कहानी, और इनसे सीखने की आवश्यकता है उन लोगों को जो कहते हैं कि भीख मांग रहा है, कोई चोरी तो नहीं की। बात को समझिए, ये उनका हक मार रहे हैं, भीख दीजिए, लेकिन वैसे लोगों को जो लाचार, मजबूर, असहाय, जो कुछ करने लायक नहीं है, उनको दीजिए, न कि जो धर्म के नाम पे और ऐसे भी व्यवसाय बना लिए हैं भीख मांगने का। लास्ट में आप क्या कहोगे जो कहते हैं कि भीख मांगना सही है?
नहीं है सही।
नहीं है सही।
देखिए, लांगर लूट के दीजिए वो हुआ सही, सियानहर है उसी का दीजिए, जिसको पाँव नहीं उसी का, और जिसको शरीर निमन उसको देने के क्या है, वो तो गलत काम कर रहा है। मेहनत करके खाता उस लोग, जिसको हाथ गोर है करे तब पर भीख मांग के खा रहा है। आप बताइए।
सुन लिए होंगे आप, मुझे लगता है कि इस बच्चे ने जो जवाब दिया है उन लोगों के मुंह पे तमाचा है।
आज की खबरों में बस इतना ही। बने रहे हमारे साथ। तो वहीं ब्रेकिंग और लाइव न्यूज के लिए हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और लाइक करें, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। विस्तृत खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें। आपकी छोटी सी कोशिश हमारे टीम को मजबूती देगा। अपना खूब ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।